गैलोग को पीछे छोड़ने वाले हैं पाइलेट कॉंग्रेस में अब पाइलेट युक काउद है युक सबचुनाव के बाद बढ़ेगा कद आखिर क्या है कॉंग्रेस की वरणनेती है नमस्कार मैं हूँ आपके साथ राखी लांबा और आप देख रही है न्यूज एक्स्प्रेस राज़स्तान की राजनीती इस वक्त चर्चा का विशे बनी हुई है हर जगा सर्फ राजाओं के स्थार राज़स्तान पर सभी की नज़रे है यहां कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों की साख दाव पर लगी हुई है जाए एक तरफ बीजेपी 25 की 25 सीटों पर ज़ीत का दावा कर रही है तो वहीं कॉंग्रेस का कहना है कि इन लोगसवा चुनावों के जरिये वो बीजेपी को फिर से अपना दम दिखाएगी इस बार उनकी अगनी परिक्षा है कयास लगाए जा रहे हैं कि कॉंग्रेस रज्जिस्तान की अगर इन छे लोगसवा सीटों पर मजबूती से दिखाई देगी और जीतेगी तो ऐसे में चर्चा शुरू है कि अगर इस चुनाव में इन सीटों पर सचिन पाइलेट की वज़ाए से जीत हासिल हुई तो आने वाले सबय में सचिन पाइलेट का कद कॉंग्रेस में और भी ज्यादा बढ़ सकता है यानि कि गैलोग से भी ज्यादा पाइलेट की भूमी का मजबूत हो सकती है ये छे लोगसबा सीट कौन सी है वो भी आपको बताएंगे जो सचिन पाइलेट के राजनितिक भविश्य के लिए बहत जरूरी हो गई है ये सीटे कौन कौन सी है विस्तार से आपको इनकी ज्यानकारी देती है सबसे पहली सीट राजस्थान के जुनजनू लोगसबा सीट सीट को कॉंग्रेस के लिए काफी मजबूत माना जाता है सीट को लेकर कॉंग्रेस दावा भी कर रही है कि जुनजुनु की सीट कॉंग्रेस पार्टी की जोली में जाएगी सीट पर पाइलेट के करीबी को लोगसभा का टिकेट दिया गया जुनजुनु से पाइलेट ग्रुप के बिजेंद्र ओला को चुनावी मैदान में उतारा गया है सचिन पाइलेट ने उनके पक्ष में भी जुनजुनु जाकर चुनावी सभा को सम्बोधित किया था इसके अनावा जैपूर ग्रामीर लोगसभा सीट पर भी सचिन पाइलेट की साखदाव पर है इस सीट से सचिन पाइलेट की बेहत करीबी और युवा नेता अनिल चोपडा के लिए पाइलेट ने अपनी पूरी ताकत जोग दी है राजिस्तान के सीट पर पूरी सियासत की नसद टिकी है पाइलेट इस सीट से अनिल चोपडा की जीत की भविश्यमारी तक कर चुके है इस सीट को कॉंग्रेज का मजबूत गड़ माना जाता है तीसरी और काफी एहम सीट है मुख्यमंतरी बजनलाल चुर्मा के ग्रही जिले भरतपूर लोगसभा सीट इस सीट पर सचिन पाइलेट ने अपनी पूरी ताकत जोगती है सीट से कॉंग्रेज की तरफ से संजना जाटव को चुनावी मैदान में उतारा संजना जाटव के लिए सचिन पाइलेट ने खुद मोर्चा सम्हाला था बरतपूर लोगसभा सीट को भी कॉंग्रेज के लिए मजबूत सीट माना जाता है एक और ऐसी सीट है जो है इस वक्त कॉंग्रेज बीजेपी के लिए खतरे की घंटी बनी हुई है भॉलपूर का रॉली सीट भी कॉंग्रेज के लिए महतपूर है कॉंग्रेज ने भजनलाल जाटव को यहां से टिकेट दिया पाइलेट भजनलाल के लिए खुब परचार कर रही है इस सीट से कॉंग्रेज फिलाल मजबूत स्थिती में दिखाई दे रही है सबसे ज़्यादा सचन पाइलेट की मजबूत और पाइलेट का वजूत कहीं जाने वाली टों सवाई मादोपूर की सीट पर कॉंग्रेज की सांसे एटकी हुई है हाला कि सीट पर जीत को लेकर कॉंग्रेज आश्वस्त है इस सीट से पाइलेट के करीबी पूरवे डीजीपी हरीश मीना को चुनाव मैदान मे उतारा गया हरीश मीना वही नेता है जिनोंने गहलोड पाइलेट के हुई सियासी संकट में सचन पाइलेट का साथ दिया था पाइलेट की वज़े से हडीश मीना मजबूत इस्तिती में दिखाई दी रही है सबसे आकरी में जिस सीट के हम बात कर रही है यहां कॉंक्रेस सबसे ज़्यादा मजबूत इस्तिती में है यह सीट है दोसा लोग सभा सीट दोसा लोग सबा सीट सो सचिन पाइलेट के करीबी मुरारी लाल मीना चुनोती दी रही है दोसा सीट को सचिन पाइलेट के गड़ माना जाता है मुरारी लाल मीना के लिए सचिन पाइलेट ने जोरो शोरो से पचार तक किया सचिर पाइलेट ने ये तक कहा था कि मैं फ्री हूँ इसलिए जहां मुरारी जी नहीं जा सकते वहाँ बूत मागने के लिए मैं जाऊंगा आप इस बात से ही अंदाजा लगा सकते हैं कि ये सीटे पाइलेट के लिए कितनी जरूरी है अगर पाइलेट ने इंसीटों पर ज्रीद दिलाने में वो काम्याब हो गए तो उनका कद पार्टी में काफी बढ़ जाएगा और खासकर राजस्थान में आपकी क्या रहे हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं नमस्कार